हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बिल्कुल एकदम अलग रेसिपी। तो देखिए, चावल के आटे से बनाया गया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, दाल ये है, दाल जो चने की दाल को उबाल कर इसमें सब कुछ भून लेते हैं। तो ये बचा था तो मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। तो चलिए बनाने की तैयारी करते हैं। तो देखिए, मैंने ये चावल का आटा ले लिया है और पानी गर्म कर लिया है। पानी गर्मा गर्म रहना चाहिए। तो देखिए, जितना बनाना है उतना चावल का आटा ले लीजिए, क्योंकि दाल जितना बना बचा था ना उसी के हिसाब से मैं बना रही हूँ। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए गर्म पानी इसमें डालकर इसको गूँथ लेते हैं अच्छी तरह से। स्वादानुसार नमक डाल दीजिए, बिल्कुल हल्का सा ही डालना है क्योंकि दाल में है नमक। तो चलिए देखिए, गर्म पानी ले लिया गया है, बहुत गर्म है, तभी आटा अच्छा सॉफ्ट गूँथेगा। तो चलिए इसको अच्छी तरह से गूँथ लेते हैं। तो देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह से गूँथ लिया है, बिल्कुल सॉफ्ट है देख देखने में। तो चलिए इसको छोटे छोटे लोइयाँ बना लेते हैं। बिल्कुल छोटा छोटा लोइयाँ बनाना है, ना ज़्यादा बड़ा ना छोटा। तो देखिए, मैंने छोटी छोटी लोइयाँ बना ली हैं और इसको इस तरह से बनाइए, इसमें दाल को भरना है। तो चलिए इसमें दाल को भर लेते हैं। तो देखिए, मैंने दाल को भर लिया है इस तरह से, अच्छी तरह से इसको आप बंद कर दीजिए, इसका मुंह बटोर कर बंद कर दीजिए। तो देखिए, इसको मैंने इस तरह से इसका मुंह बटोर लिया है। बटोर के इसको अच्छी तरह से बंद कर दीजिए। बहुत ईजिली बन जाता है। इस तरह से पूरी जितनी आटा है और जितनी दाल का पूरन है, इसी तरह से आप आकार में बना बना कर रख लीजिए। देखिए, देखने में कितना ईजिली बन गया है। इसी तरह से आप पूरे को बना लीजिए।
हम लोग जाइब।
तो देखिए, मैंने पूरे को बना लिया है। तो चलिए अब इसको इस तरह पूरे को आप बना लीजिए। तो चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। तो देखिए, मैंने गैस पर पानी रख दिया है, पानी उबल चुका है।
तो ऐसी थाली इस पर रख दीजिए और इसमें पूरी गोल गोलियों को रख दीजिए। पूरी अच्छी तरह से इसमें रख दीजिए। दस से पंद्रह मिनट तक इसको तेज़ तेज़ आंच पर इसको पकाना है। तो देखिए कितनी कितनी देखने में अच्छी लग रही है। इसी तरह से आप पूरी को बना लीजिए और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। देखिए कितना सॉफ्ट है, नरम है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। एक बार ज़रूर बनाइए, खाइए, खिलाइए। तो मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इसी के साथ चलते हैं, अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।